हेलो थ्रीन फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो चलो आ जाते हैं लाइक से सब्सक्राइब पे, तुम लोग कर ही दोगे मुझे बिलीव है। तो सीधा देख लेते हैं पिछले एपिसोड को। पिछले एपिसोड में ज़्यादा कुछ हुआ नहीं था। जो यान का टेस्ट शुरू हो गया था कंपटीशन वाला। कंपटीशन टेस्ट स्टार्ट होने के बाद हमने देखा हुआ होता है कि सभी की एज चेक की जाती है। जन जो यान और बाकी सभी लोग की एज जो होती है वो देखने पर पता चलती है कि हाँ हंड्रेड ईयर के अंदर ही है। लास्ट टेस्ट जो यान का हुआ था। देन हमने देखा हुआ होता है कि उसके बाद शुरू हो जाता है spiritual power test. Spiritual power test में सबसे पहले स्टार्ट हुआ था हाफ एजेड मैन लोगों का, जहाँ पे सबसे हाईएस्ट जो स्पिरिचुअल पावर थी वो ट्वेंटी टू थाउजेंड थी। देन हमने देखा हुआ होता है यंग एज वालों का, जहाँ पे भी अप्रॉक्सली इतनी ही हाईएस्ट थी। देन हम आ जाते हैं कि यंग एज पे, मतलब टीन एज पे, जो सबसे छोटे लौंडे थे उनमें जो सबसे हाईएस्ट जाती है वो जो क्या कहते हैं मेडिसिन फैमिली के तीन क्लेन, चार क्लेन थे, उन चार क्लेन के चार यंग मास्टर की, और उन चारों में से भी सबसे ज़्यादा हाईएस्ट थी म्यूलिंग की, क्योंकि म्यूलिंग की जो स्पिरिचुअल पावर होती है वो सिक्सटी सिक्स थाउजेंड होती है। जिसके बाद बारी आई थी अपने ठरकी की, और अपना ठरकी वहाँ पे जैसे ही पहुँचता है तो एल्डर जॉन की पावर को चेक करने के लिए अपनी एनर्जी का यूज़ करते हैं, बट उन्हें कुछ खास पता चल नहीं पाता क्योंकि जोयान की जो पावर थी वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल थी। आई मीन जॉन ने पहले से ही खुद को हाइड कर लिया था अपनी स्पिरिचुअल पावर का यूज़ करके। देन हम लोगों ने देखा होता है कि जॉन का जो पावर टेस्ट था वो क्लियर होता है और जो यान की जो स्पिरिचुअल पावर होती है वो एट्टी थाउजेंड पॉइंट पर होती है, जो देखकर सभी की फटकर फ्लावर पॉट हो चुकी होती है। यहाँ तक कि जो युवान ने भी कहा था कि अबे छोटे साथी इतना कुछ करने की जरूरत नहीं थी, साथ ही मैं इससे कह रहा था कि ये टॉप टेन में आ जाए, लगता है ये कॉम्पिटिशन जीत के रहेगा। एपिसोड मैंने वही एंड किया था, तो ये जो एपिसोड है जस्ट वहीं से स्टार्ट होता है। तो आप देखते हैं कि अब इस एपिसोड में क्या होगा। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग के अंदर जब सभी को पता चलता है कि अब सेकंड टेस्ट स्टार्ट होने वाला है, जो कि पिल, रिफाइनमेंट और फायर टेस्ट है, तो सभी के सभी कॉम्पिटिटर सीधा ही जो यान की तरफ देखते हैं, क्योंकि अब जो यान सभी का अट्रैक्शन पॉइंट हो गया था। वो देखना चाहते थे कि जो यान यहाँ पे भी कुछ अच्छा निकाल सकता है और क्या वो जो के चेहरे पे कोई भी इंप्रेशन देख पाएंगे। लेकिन हाँ, यहाँ पे जो इनके थॉट थे वो एकदम बेकार होते हैं, क्योंकि जॉन का चेहरा बिल्कुल पानी की तरह शांत था, ना खुश ना उदास। यहाँ पे सभी लोग अपनी अपनी जगह पर बैठे हुए होते हैं और जो यान भी एकदम चुपचाप क्रॉस लेग करके दूरी पर बैठा हुआ होता है और अपनी बारी का इंतजार कर रहा होता है। जब अगला नाम आता है मैंगलुओ का, तो जॉन ये नाम सुनने के बाद अपनी नजर घुमाता है और मैंगलुओ की तरफ देखता है। मैंगलुओ की नजर भी यहाँ पर जोयान पर पड़ी थी और जैसे ही दोनों की नजरें टकराती हैं, जॉन जल्दी से अपनी स्पिरिचुअल पावर के अपनी नजरों को हटा लेता है और उसकी स्पिरिचुअल पावर बाहर निकलती है। जॉन यहाँ पे देख सकता था कि मैंगलुओ की फिंगर से एक गोल्डन लाइट निकली है जो अचानक ही काफी सारे फायर बीस्टों में बदल गई, जो एक दो, एक से दो, दो से चार, चार से आठ और ऐसे ही एक लाख प्लस फायर बीस्ट में हो गई थी, जो कि बढ़ते जा रहे थे। साथ ही आसपास का जो एटमॉस्फेयर था वो काफी ज्यादा हॉट हो गया होता है, जो देखकर जॉन काफी ज्यादा हैरान हो गया था कि आखिरकार इतने सारे फायर बीस्ट कोई कैसे क्रिएट कर सकता है। जॉन तुरंत ही कहता है ऐसा लगता है कि इसने काफी पावर छुपा कर रखी है। देखते देखते जॉन अपनी स्पिरिचुअल पावर का यूज करता है और अंदाजा लगाता है कि लगभग यहाँ पर तीन लाख प्लस फायर बीस्ट तो होंगे ही। जॉन तुरंत ही कहता आखिरकार ये इतनी पावरफुल पावर कैसे कोई अपेयर कर सकता है? लेकिन जॉन अगला हालांकि इस बात पे ज्यादा ध्यान नहीं देता। वो धीरे धीरे खड़ा होकर हर एक स्टेप के साथ अनगिनत लोगों की नजरों के सामने अपनी स्पिरिचुअल पावर को अपेयर करता है। अचानक ही आसपास का जॉन के एटमॉस्फेयर गर्म होने लगता है और अनगिनत फ्लेम जॉन की बॉडी से बाहर निकलकर छोटे छोटे बीस्टों में बदलने लगती हैं, जो काफी ज्यादा अजीब होते हैं। साथ ही मैंगलुओ के अननोन बीस्टों ने भी पूरे स्काई को कवर कर लिया था। दूसरी तरफ जो यान भी सभी फायर बीस्टों के बीच में खड़ा हुआ होता है और पूरा आसमान इन्हीं बीस्टों से भरा हुआ होता है। यहाँ तक कि पूरे शहर भी इन भयानक बीस्टों से भर गया था और दूर से देखने पर ये लगभग दस लाख से कम नहीं थे। साथ ही ये काफी पावरफुल होते और एक के बाद एक आ रहे होते हैं। ऑब्वियसली क्योंकि जब सभी लोग अब यहाँ पे अपना ब्राइट साइड दिखा रहे थे तो जॉन को भी लो लो प्रोफाइल रखने की कोई जरूरत नहीं थी। जॉन भी आखिरकार सबको ये दिखाना चाहता था कि वो कितना टैलेंटेड है, इसलिए जॉन ने भी अपने फ्लेम पाथ का यूज करके अपनी फ्लेम की पावर्स को अनलीश करना शुरू कर दिया था, जहाँ पे उसकी स्पिरिचुअल पावर और फायर पावर मिलकर यहाँ पे अलग अलग बीस्टों को क्रिएट कर रही थी। दोस्तों अब इतने सारे बीस्टों को देखकर डू चुआंग और बाकी सभी लोग आहें भरने लगते हैं। साथ ही डू चुआंग यहाँ पर आई मीन नाइन स्टार जो एल्डर है जो यान की तरफ देखने लगता है। जॉन का ऑरा और जॉन की पावर में आखिरकार जॉन क्या छिपा रहा था? आखिरकार ये सडन या फिर अननोन रीजन से तो नहीं होना चाहिए, वो इसे खोजना चाहता था। उसने देखा था कि जॉन सबसे फर्स्ट रैंक पर फिल फायर स्किल के साथ लाखों बीस्टों को क्रिएट कर सकता है, जिसके कारण जॉन को 15 पॉइंट दिए जाते हैं। जॉन यहाँ पे सेकेंड फेज में भी फर्स्ट रैंक पर आया था, यानी कि जॉन के पास कुल अंक तीस हो चुके थे। और इस आवाज के आने के बाद ऑब्वियसली ऐसा लग रहा होता है जैसे मंच में ब्लास्ट हो चुका हो और अनगिनत लोग मैदान में जो यान को देख रहे होते हैं, सभी की आंखों में डर और रिस्पेक्ट होती है। यहाँ तक कि भले ही वो पावरफुल डाउडी वॉरियर क्यों ना हो, जिनकी ताकत जॉन से ज्यादा थी, वो भी रिस्पेक्ट के साथ जॉन को देख रहे होते हैं, क्योंकि इतनी कम एज के अंदर जो यान का जो पावर और पोटेंशियल था वो काबिले तारीफ था। यहाँ तक कि उन्हें पता था कि अगर इस बच्चे के टैलेंट के साथ ऐसे ही ये बच्चा ग्रो करता रहा तो शायद हजार साल या सौ साल, सौ साल या हजार साल के अंदर वो उनमें से स्ट्रांग बन जाएगा। इसलिए ज्यादातर लोग जो यान से फ्रेंडशिप करना चाहते थे और उससे फैमिलियर होना चाहते थे। कंपटीशन का सेकेंड फेज भी अब धीरे धीरे एंड हो जाता है और एल्डर्स के बीच में बातचीत चलने लगती है, जहां एल्डर तुरंत ही कहते हैं रूल्स के अकॉर्डिंग लगभग एक हजार लोग डिस्क्वालीफाई होंगे, टीनेज से, यंग एज से डेढ़ सौ लोग डिस्क्वालीफाई होंगे और हाफ एजेड मैन वाले ग्रुप से ढाई हजार लोग डिस्क्वालीफाई होंगे। इस बात ने सभी लोगों को हैरान कर दिया होता है, क्योंकि एक साथ लगभग पांच हजार लोग डिस्क्वालीफाई हो चुके थे। हालांकि हाफ एजेड ग्रुप में लोगों की क्वांटिटी काफी ज्यादा थी, लेकिन फिर भी ढाई हजार लोगों को निकाल देना अपने आप में एक काफी ज्यादा सरप्राइजिंग क्वांटिटी होती है, जिससे कई पूरे लोगों का एक तिहाई कम हो गया होता है। लेकिन इन सब का जॉन से कोई लेना देना नहीं होता। जॉन एकदम चिल बैठा हुआ होता है। जैसे ये पांच हजार लोग अफसोस के साथ चले जाते हैं, भीड़ भाड़ वाला जो फ्लोर होता है वो अब थोड़ा सा शानदार और कम हलचल वाला दिख रहा था और इसका काफी एरिया अब खाली लगा खाली लग रहा था।
अब केवल सात हजार लोग यहाँ पर बचे हुए होते हैं जो फाइनल के लिए शॉर्ट लिस्ट हुए थे, और ये सभी लोग काफी टैलेंटेड लोग थे और हर एक बंदा पिछले वाले से अच्छा। जिसके बाद वो तुरंत ही कहते हैं तो अब पिल कंपटीशन के थर्ड फेज पे पिल रिफाइनिंग शुरू होगी। सभी क्वालिफाइड पर्सन्स फ्लोर पर आ जाएं और कंपटीशन के स्टार्ट होने में मदद करें। कंपटीशन के इस फेज में कोई भी रूल रेगुलेशन या प्रतिबंध नहीं है। रूल तो है मतलब कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। जो भी हाई क्वालिटी का पिल रिफाइन करने में अपना सबसे बेस्ट करेगा और रिफाइन करेगा वही इस पिल कंपटीशन का विनर होगा। जैसे ये ओल्ड वॉइस आती है ऐसा लग रहा होता है जैसे डीजे बजाकर अनाउंस किया जा रहा हो, जिसे सुनकर सभी लोग एक्साइटेड हो जाते हैं। और जॉन भी ऑब्वियसली एक्साइटेड था क्योंकि जॉन भी इन्हीं लोगों में से एक था। साथ ही इन सभी सात हजार लोगों को मिलाकर इतने बड़े ओकेजन या कि मेडिसिन फेयर में लोगों के लिए एक्साइटेड ना होना तो काफी ज्यादा अजीब बात होगी। हालांकि अभी भी एक सवाल था जिसने जो यान को परेशान कर दिया था। हालांकि उनमें से हर एक जूनियर मेडिसिन मास्टर था या फिर पीक मेडिसिन मास्टर, तो कम से कम सात हजार रैंक नाइन की पिल तो ऑब्वियसली होनी चाहिए। तो इन पिल्स को रिफाइन करने के लिए जो हेवन और अर्थ की एनर्जी होगी, क्या वो यहाँ पर पर्याप्त होगी? क्योंकि यहाँ पे ये एनर्जी पर्याप्त नहीं होनी चाहिए। आखिरकार सभी को पता होना चाहिए कि रैंक नाइन की पिल को बनाने के लिए आखिरकार कितने बड़े एरिया की एनर्जी एक ही बार में कंज्यूम हो जाती है, तो सात हजार का तो जिक्र ही नहीं। हालांकि ऐसा लग रहा था कि जैसे एल्डर ने भी जो यान के थॉट का अंदाजा लगा लिया था और अचानक ही एक ओल्ड वॉइस सुनाई देती है, आप सभी हाई लेवल के अल्केमिस्ट, आप सभी को पता होना चाहिए कि एक पिल बनाने के लिए काफी ज्यादा हेवन और अर्थ की एनर्जी लगती है जो कि काफी ज्यादा होती है और यह पर्याप्त नहीं है। इसीलिए हमने और हमारे मेडिसिन डोमेन के तीन डोमेन ने हजारों इंटरमीडिएट रैंक के सोर्स क्रिस्टल निकाले हैं जिनके अंदर एनर्जी फॉर्मेशन बनी हुई है। साथ ही यह सोर्स क्रिस्टल लगभग एक lakh plus low grade source crystal के बराबर होने चाहिए। तो पिल बनाने के लिए जो जरूरी एनर्जी है उसके बारे में आपको चिंता करने की जरूरत नहीं, बस चुपचाप इसे यूज करें और जितना बेहतर कर सकते हैं करें। डूचुआंग के वर्ड्स को सुनने के बाद हर कोई रिलैक्स फील करता है क्योंकि एक लाख जो ग्रेड था क्रिस्टल का वो अपने आप में काफी ज्यादा एनर्जी को शानदार तरीके से यहाँ पे पहुंचाने के लिए पर्याप्त होना चाहिए। जिसके बाद सभी लोग यहाँ पे तारीफ करते हैं कि मेडिसिन डोमेन के फैमिलीज के फाउंडेशन और बैकग्राउंड कितने ज्यादा हाई हैं। आखिरकार इंटरमीडिएट रैंक के सोर्स क्रिस्टल निकाले जाएं और उन्हें इक्वली डिवाइड किया जाए तो एक फैमिली में हजारों लोग होंगे जिनके पास सभी के पास सोर्स क्रिस्टल होने चाहिए। यहाँ तक कि जियो युआन जैसे कल्टीवेटर उनके पास भी बहुत कम सोर्स क्रिस्टल थे, केवल दर्जनों या सैकड़ों सोर्स क्रिस्टल जियो युआन के पास थे। हालांकि कंपटीशन में सभी लोग एक दूसरे को देखते हैं और इसके बाद अपने अपने फ्लोर की तरफ उड़ चुके होते हैं जो कि सेकंड फ्लोर पर क्रिएट किए गए थे। लगभग एक ही टाइम पे सात हजार फिगर्स हवा में उड़ती हैं और अपनी अपनी जगह पर आने लगती हैं।
इन सात हज़ार फिगर्स में ऑब्वियसली जो यान भी शामिल था, जो उड़ते हुए अपने स्टोन फ्लोर की तरफ आ चुका होता है। जो ये स्टोन फ्लोर का एरिया था ये ज्यादा बड़ा नहीं था, लेकिन इसे छोटा भी नहीं कहा जा सकता। ये लगभग तीन फुट का होता है। पिल बनाने के लिए जो जरूरी इंग्रेडिएंट थे उन्हें रखने के अलावा केवल एक ही पर्सन वहां पे क्रॉस लेग करके बैठ सकता था, लेकिन जॉन के लिए जगह अभी भी पर्याप्त थी। जॉन अपने सामने रखे हुए हजारों इंग्रेडिएंट को देखता है तो स्माइल करते हुए कहता है, three colour emperor wind holy pill, तो मैं रिफाइन करने का टाइम आ चुका है। मैंने सभी इंग्रेडिएंट तैयार कर लिए, यहाँ तक कि आखिरी गायब medicinal ingredient millennium green spirit भी यहाँ पे तैयार है। जहाँ तक नैन्सी फ्लावर की बात है, जब मैं रिट्रीट में था, गु युआन और एल्डर जियो युआन ने उसे मेरे लिए ढूंढ दिया था, तो अब मेरे लिए लगभग सभी चीजें तैयार होनी चाहिए। अपने सामने इतने सारे इंग्रेडिएंट को देखकर जोयान के चेहरे में हल्की सी कड़वाहट भी होती है। आखिरकार इतने सारे इंग्रेडिएंट का एसेंस निकालना अपने आप में एक काफी टफ टास्क था। साथ ही ये जो एम्परर गेट की पिल थी, ऑब्वियसली जोयान जानता था कि इस पिल को कुछ महीनों के भीतर तैयार करना आसान नहीं होगा। साथ ही इसके लिए उसे अपनी मेंटल स्ट्रेंथ, फिजिकल स्ट्रेंथ दोनों को ही चकना चूर करना होगा। हालांकि इस टाइम पे जॉन के दिमाग में तरह तरह के थॉट आ रहे होते हैं और अचानक ही जॉन खुद को शांत करता है। हर एक फ्लोर पर हर एक एल्केमिस्ट बैठ चुका होता है। सभी ने अपने इंग्रेडिएंट तैयार कर लिए थे और गंभीरता से तैयारियां करना शुरू कर दिया होता है। डू चुआंग जो कि नाइन स्टार डाउडी लेवल के एंसेस्टर होते हैं, वो भी ये सभी को देख रहे होते हैं और उन्होंने अपना कढ़ाईदार कपड़ा लहराया होता है और एक रिच वॉइस में आवाज लगाते हुए कहते हैं, तो चलो गाइस शुरू करते हैं पिल फेयर। आई होप कि आप सभी लोग शानदार पिल बनाकर इस कंपटीशन को और भी ज्यादा शानदार बनाएंगे। तो ये जो ये मेडिसिन फेयर है, अब ये ऑफिशियली स्टार्ट होता है। सब लोग शुरू कर सकते हैं। जैसे ये आवाज आई होती है, सभी लोग अपने अलग अलग कलर के फ्लेमों को रिलीज करना शुरू कर देते हैं। कुछ की लाल होती है, कुछ की पीली होती है, कुछ की सफेद होती है, कुछ की काली होती है, कुछ की गुलाबी होती है, हाँ कुछ की भूरी भी होती है। अलग अलग टाइप की फ्लेमें सभी जगह दिखाई देने लगती हैं और आसमान में ये एक शानदार सीन के जैसा होता है जो कि काफी ज्यादा आइकॉनिक महसूस करा रहा होता है। जिसके बाद सभी अपने हाथ को लहराते हुए डुइकुई इकट्ठा करते हुए कुलड्रोन क्रिएट करते हैं। ये जो कुलड्रोन थे पूरी तरीके से आपकी डुकुई से बने हुए थे जो आसमान में अपेयर हुए होते हैं और ऑब्वियसली इस लेवल के अल्केमिस्टों को कुलड्रोन की जरूरत नहीं होती। हालांकि कुछ ऐसे अल्केमिस्ट थे जिन्होंने स्पेशली अपने लिए कुलड्रोन्स को तैयार किया था और वो यहाँ पे उनमें अपनी पिल को रिफाइन कर रहे होते हैं। हालांकि अब जिस लेवल की वो पिल बना रहे थे उसके लिए पिल कुलड्रोन ऑब्वियसली उतना ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं होता, क्योंकि अगर ये बात तब की होती जब एशियन टाइम का कुलड्रोन उनके पास होता तो शायद वो उनकी मदद कर सकता था, लेकिन इस टाइम पे ऐसा कोई भी कुलड्रोन नहीं जो एम्पायर लेवल के पिल की पावर को बर्दाश्त कर सके। इसीलिए इस टाइम पे जब लास्ट दौर स्टार्ट हो जाता है अनाउंसमेंट के बाद, तो सभी एल्डर्स बैठकर डिस्कस करने लगते हैं कि आखिरकार ये कंपटीशन कौन जीत सकता है और सभी लोग क्यूरियस होते हैं कि आखिरकार फर्स्ट प्लेस में कौन आएगा। जैन भी अपने सामने के सभी इंग्रेडिएंट्स को परफेक्टली अरेंज कर कर देखता है और खुद को सोचने से नहीं रोक सका होता।
जिसके बाद जॉन हाथों को लहराता है और एक गर्म ब्रीथ निकलती है जो जॉन की बॉडी के अंदर फैलने लगती है। जिसके बाद जॉन की उंगलियों से अचानक ही ट्रांसपेरेंट कलर की फ्लेम निकलने लगती है। ये जो ट्रांसपेरेंट फ्लेम थी, ये सभी 23 कलर की अलग अलग फ्लेमों से मिलकर बनी हुई फ्यूजन फ्लेम थी। इस फ्लेम के अपेयर होने के बाद हम देख सकते थे कि आसपास के जो लोग होते हैं उनकी बहुत सारी जो फ्लेमें थी वो कांप रही होती हैं और सभी की सभी फ्लेमें जोयान के डायरेक्शन पे झुक रही होती हैं, मानो जैसे वो अपने राजा को प्रणाम कर रही हो। वैसे भी जोयान की जो फ्लेम थी वो अजीब टाइप की 23 कलर की फ्लेमों से बनी हुई फ्यूजन फ्लेम थी और इनकी पावर इन एल्केमिस्टों की जो फ्लेम पावर थी उससे कहीं गुना ज्यादा पावरफुल थी। इनमें से कई एल्केमिस्टों के पास काफी अलग अलग टाइप की फ्लेमें थी, साथ ही इनमें से कुछ के पास शायद हेवनली फ्लेम टाइप की भी फ्लेमें थी। लेकिन अगर जोयान के पास एक या दो फ्लेम होती तो बात अलग थी। जोयान के पास जो फ्लेम थी वो 23 टाइप की थी, इसीलिए उनकी फ्लेमों का जोयान के सामने सरेंडर करना नॉर्मल सी बात होती है। साथ ही जॉन की फ्लेमों ने लगभग अपेयर होते ही काफी सारी फ्लेमों को सप्रेस कर दिया होता है, जो देखकर तो काफी सारे लोग डर भी गए होते हैं और दर्शकों में मौजूद सभी लोग जॉन को देखते हुए और ज्यादा सीरियस हो चुके होते हैं। साथ ही सबसे ज्यादा सीरियस वो तब होते हैं जब वो देखते हैं कि जॉन अपने कड़ाही के अंदर दे दनादन मुट्ठी में उठाकर भद्रकाली स्वाहा बोल बोल के जॉन डाल रहा होता है इंग्रेडिएंट। कोई रिदम कोई प्रोसेस फॉलो ही नहीं, बस इंग्रेडिएंट एक साथ डाल दो कुलड्रोन के अंदर। साथ ही जॉन द्वारा दिए गए ऑर्डर के अकॉर्डिंग ये जो फ्लेमें होती हैं वो सीधा ही इन इंग्रेडिएंट को रिफाइन करने लगी होती हैं। जैसे जैसे इंग्रेडिएंट जॉन कुलड्रोन के अंदर डाल रहा होता है, हर एक फ्लेम जाकर उसे रिफाइन करने में और उसका एसेंस निकालने में शुरू हो चुकी होती है। धीरे धीरे जो ये सीन होता है और भी ज्यादा शानदार होता जा रहा होता है। सभी लोग तुरंत ही कहते हैं क्या ऐसा हो सकता है कि यह लड़का जॉन एक ही बार में इन सभी थाउजेंड प्लस इंग्रेडिएंट को रिफाइन करना चाहता हो, लेकिन ऐसा कैसे पॉसिबल है। कुछ अल्केमिस्ट जो किनारे पर बैठे हुए अपने मेडिसिनल इंग्रेडिएंट के एसेंस को निकाल रहे होते हैं, वो भी जॉन के सीन को देखकर काफी ज्यादा हैरान हो चुके होते हैं और उनके चेहरे पर अनबिलीवेबल स्माइल होती है, क्योंकि उन्हें लग रहा होता है कि यह लौंडा तो फेल होने वाला है। साथ ही दर्शक भी यही सेम चीज फॉलो कर रहे होते हैं। उनका जो मुंह होता है वो ओ के आकार में खुला हुआ होता है। वो तुरंत ही कहते हैं, हे भगवान, क्या यह लड़का वास्तव में एक साथ इन इंग्रेडिएंट्स को उस कुलड्रोन के अंदर डाल देगा? क्या इसे डर नहीं लगता कि कुलड्रोन फट जाएगा? जिन्हें अपनी लाइफ के लगता है सारे ही सरप्राइज यहाँ पे मिल चुके थे। उन्हें भरोसा नहीं था कि एक लड़का जो अभी अभी अपीयर हुआ वो उन्हें इस हद तक हैरान कर देगा। लेकिन ऑब्वियसली हर किसी के पास अपनी प्रोसेस, अपना रास्ता, अपना थॉट होता है और एल्केमी के रास्ते में कोई ऐसा कोई परफेक्ट नियम नहीं है कि आप ऐसे ही पिल बनाएंगे। सबके अपने तरीके हैं। डोंग चुआंग तुरंत ही कहते हैं, मुझे अंदाजा नहीं था कि आखिरकार वो क्या करना चाहता है, लेकिन उसे बस यही लगता है कि जुआन इसे बिना वजह बिना किसी कारण के नहीं करेगा। उसकी आंखें झुकी हुई होती मानो जैसे वो कुछ सोच रहा हो। दूसरी तरफ जुआन ने लगभग सभी पिल इंग्रेडिएंट का एक तिहाई हिस्सा अब तक कुलड्रोन के अंदर डाल दिया होता है, जिसके बाद दो तिहाई और इसके बाद जो यान तीन तिहाई मतलब तीसरे हिस्से को भी कुलड्रोन के अंदर डाल देता है। यहाँ पे तीन हजार प्लस इंग्रेडिएंट होते हैं जिन्हें अब जुआन ने रिफाइन करना शुरू किया था और हमें नहीं पता कि क्या जुआन एक टाइम के अंदर तीन हजार प्लस इंग्रेडिएंट को रिफाइन कर पाएगा और इस टाइम पे जॉन क्या सोच रहा था। बाकी सभी लोग भी जॉन पर ही निगरानी रखे हुए होते हैं। किसी ने भी कोई भी टिप्पणी करने की हिम्मत नहीं की होती। सभी का चेहरा एकदम शांत होता है।
कोई ये नहीं बता सकता था कि कौन खुश है, कौन दुखी है। सभी के जो कुलड्रोन होते हैं, जो इंग्रेडिएंट को डालकर रिफाइन करे होते हैं, वो सभी खुद को सिर्फ पिल रिफाइनमेंट के अंदर झोंक कर रखे हुए होते हैं। हालांकि जब जोयान अपने कुलड्रोन के अंदर इन इंग्रेडिएंट्स को रिफाइन कर रहा होता है कि तभी एक आवाज आती है, ए बा ए बा ए बा ए बा, मुझे भी इन्हें रिफाइन करना है। और अचानक ही लिटिली जोयान के कुलड्रोन के बगल से अपेयर हो चुका होता है। अचानक अपेयर हुए इस छोटे बच्चे को देखकर सभी लोग एक साथ चिल्लाते हुए कहते हैं, ये बच्चा कहाँ से आया। दूसरी तरफ वो देख सकते थे कि ये बच्चा अपेयर होते ही जोयान के द्वारा रिफाइन किए गए इंग्रेडिएंट के एसेंस को ऐसे जोड़ रहा होता है और फ्यूज कर रहा होता है जैसे उसके लिए तो ये कोई बड़ा काम ही ना हो, बल्कि वो बड़े मजे से ये सब कर रहा था। सभी लोग हैरान होते हुए कहते हैं, ये बच्चा कौन है, ये कहाँ से अपेयर हुआ, ऐसे कैसे कोई भी उसकी मदद कर सकता है। लेकिन ऑब्वियसली एशियन कॉन्टिनेंट में जानकार लोगों की कमी नहीं होती और अचानक ही एक आवाज आती है जो कि एकदम अनप्रेडिक्टेबल होती है। वो तुरंत ही कहते हैं, क्या ये फायर स्पिरिट है? वो फायर स्पिरिट जैसा क्यों लगता है? हालांकि वो अभी अभी पैदा हुआ है लेकिन वो मैच्योर नहीं है। जो लोग कंफ्यूज होते हैं वो लोग भी समझ गए होते हैं। वो तुरंत ही कहते हैं, क्या ये बच्चा बेवजह अपेयर हो गया? हमें लगा कि ये कोई और है, लेकिन ये तो फायर स्पिरिट निकला। हालांकि ये कंप्लीट बॉडी नहीं है, लेकिन ये कुछ ऐसा नहीं जैसे कि केवल आकस्मिक तौर पर प्राप्त किया जा सकता है। लेकिन निश्चित तौर पर यह सरप्राइज की बात नहीं होगी, क्योंकि अगर इसे हासिल करना इतना आसान होता तो ऑब्वियसली बहुत सारे लोगों के पास यह क्यों नहीं होता। पहले हम भी यही सोच रहे थे कि आखिरकार हमारी फ्लेम उसके सामने सरेंडर क्यों कर रही हैं, लेकिन अब पता चला कि इसकी स्पिरिचुअल पावर, इसकी जो फ्लेमें हैं उसके अंदर तो खुद की स्पिरिचुअल पावर अपीयर हो चुकी है। कोई सरप्राइज की बात नहीं कि फायर एल्फ के सामने सभी के सभी जो फायर्स हैं वो सरेंडर कर रही हैं। ये वास्तव में काफी रेयर है। जैन के बाद फायर एल्फ यानी कि लिटिली की प्रेजेंस को देखकर सभी लोग एकदम हैरान हो जाते हैं। वो तुरंत ही कहते हैं, लेकिन ये स्पिरिट फायर स्पिरिट रैंकिंग में बिल्कुल भी बिलोंग होती हुई नहीं लगती। क्या ऐसा हो सकता है कि इसने खुद को खुद म्यूटेट करके अपेयर किया हो? क्योंकि फायर स्पिरिट रैंकिंग में ऐसी किसी भी स्पिरिट के बारे में मैंने नहीं सुना। लेकिन अगर कोई इतनी कम एज के अंदर फायर स्पिरिट को क्रिएट कर सकता है तो क्या वो अपने लाइफ में एक क्रेजी पर्सन और जीनियस कल्टीवेटर नहीं हुआ? यहाँ लोगों ने अब दे दनादन तारीफ, दे दनादन एक्साइटमेंट, दे दनादन सरप्राइजेस देखने शुरू कर दिए होते हैं। ऐसा लग रहा होता है कि ये जो कंपटीशन था ये पहले से ही इतना ज्यादा शानदार था, जो यान की प्रेजेंस ने इसे और शानदार कर दिया था। उन्हें हर एक सेकंड, हर एक नया ट्विस्ट और नया सीक्रेट रिवील होते हुए दिख रहा था। वो तुरंत ही कहते क्या ऐसा हो सकता है कि इस बच्चे ने खुद कल्टीवेट किया हो? यह माना जा सकता है कि पिल जितनी ज्यादा हाई लेवल की होगी उसे रिफाइन करने में टाइम उतना ही ज्यादा लगेगा। मैं देखना चाहता हूँ कि क्या यह बच्चा वास्तव में पिल रिफाइन कर सकता है। देखते ही देखते दस दिन बीत चुके होते हैं और काफी सारे लोग जो नाइन रैंक की पिल को क्रिएट कर रहे होते हैं वो या तो सक्सेसफुल हो चुके होते हैं या तो फेल। लेकिन कंपटीशन का जो दौर था वो अभी भी बढ़ता जा रहा था और, और इंटरेस्टिंग होता जा रहा था। दर्शकों में सभी की निगाहें जो यान पर होती हैं तो काफी सारे लोग मैंग लुओ को भी देख रहे होते हैं, तो डू ऑक्सिन के ऊपर भी काफी सारे लोगों की नजर होती है।
मैंग जिया के ऊपर भी काफी सारे लोग देख रहे होते हैं। तो वू फॉर्म फैमिली के यंग मास्टर के ऊपर भी कुछ लोगों की नजर थी, क्योंकि ये सभी लोग ऑब्वियसली पीक लेवल के क्लेन से बिलोंग करते थे। पिल रिफाइनमेंट के शुरू होने के ठीक तेरह दिन बाद जोयान के इंग्रेडिएंट का लगभग फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हो चुका होता है। जॉन का दूसरा पार्ट शुरू हो चुका होता है और जॉन ने लगभग एक तिहाई हिस्सा अब तक कुलरोन में डाल दिया होता है। इस टाइम पे आसमान में काफी ज्यादा अंधेरा हो चुका होता है, काले बादलों की लेयर दिखाई दे रही होती है और चारों तरफ गड़गड़ाहट फैल चुकी होती है। आखिरकार लगभग तीन हजार लोगों ने एक ही टाइम पर पिल्स को क्रिएट किया था, या कि बोले तो थोड़े थोड़े टाइम के गैप के अंदर, जिसने इतने पावरफुल पिल लाइटिंग को अट्रैक्ट कर लिया होता है। साथ ही थंडर स्ट्राइक ने कुछ देर के लिए लोगों के कान के पर्दों को फाड़ दिया होता है, जिसके बाद सीन वापस से साफ सुथरा और शांत हो जाता है। यह कहा जा सकता था कि एक ही टाइम पर तीन हजार मिस्टीरियस पिल अपीयर हो चुकी थी, मिस्टीरियस यानी रैंक नाइन की पिल, और यह सीन अपने आप में काफी रोमांचक होता है। इस पिल स्ट्राइक के खत्म होने में लगभग दो दिन लग गए होते हैं और जैसे जैसे टाइम बीतता जाता है जो यान ने मेडिसिन इंग्रेडिएंट को तेजी से रिफाइन करना शुरू कर दिया होता है। पहले पार्ट को रिफाइन करने में तेरह दिन लगे थे, दूसरे पार्ट को रिफाइन करने में उसका आधा टाइम लगता है। अब जॉन के पास लास्ट लेयर बची हुई होती है और जॉन ने इसे रिफाइन करना शुरू कर दिया होता है। टाइम धीरे धीरे बीत चुका होता है और जॉन द्वारा थर्ड बैच को भी रिफाइन कर लिया जाता है। यहाँ पे काफी सारी पिल लाइटिंग आज भी हो रही होती है, क्योंकि ऐसे काफी सारे लोग थे जिन्होंने अपनी पिल को फेल कर दिया था, इसीलिए उन्होंने इन पिल्स को दोबारा रिफाइन किया था। इसलिए छोटी मोटी पिल लाइटिंग अभी भी बीच बाच में होती रहती थी। जॉन को मेडिसिन इंग्रेडिएंट को रिफाइन करते हुए लगभग अब तक बीस दिन बीत चुके होते हैं और इस बीस दिन के अंदर लगभग नवासी परसेंट लोग सक्सेसफुली अपनी पिल को रिफाइन कर चुके होते हैं या तो फेल हो चुके होते हैं और अफसोस के साथ इस कंपटीशन के बाहर जा चुके होते हैं। अब फिलहाल केवल सौ से भी ज्यादा कम लोग, सौ से भी ज्यादा, सौ से भी कम लोग मैदान में पिल रिफाइन कर रहे थे और रिफाइनमेंट कर रहे ये लोग हाई लेवल पर पहुंचने की सबसे ज्यादा उम्मीदवारी को रख रहे होते हैं। बेशक मैंगलुओ डूजियान, वू फैमिली का यंग मास्टर पाओ बाओ और गुआन जीयुन इस लिस्ट में शामिल थे, जो कि टॉप टेन रैंकिंग वाले बंदे लग रहे थे। जॉन ने भी यहाँ पे थोड़ा सा टाइम निकालकर बाकी लोगों को देखा हुआ होता है और पाया होता है कि मैंगलुओ के कुलड्रोन के ऊपर एनर्जी का फ्लक्चुएशन स्ट्रांग होता जा रहा होता है और उसकी प्रेजेंस को देखते हुए यह होना चाहिए कि उसने जो पिल बनाई है वो एक हाई लेवल की पिल हो, या शायद जो यान की पिल से भी ज्यादा पावरफुल, या शायद जिस पिल को जो यान क्रिएट कर रहा है इंपीरियल विंड होली पिल उसके लेवल की ही हो। जिसके बाद लास्ट तीन दिन बीत जाते हैं, जो यान के सारे इंग्रेडिएंट रिफाइन हो चुके होते हैं और कुलड्रोन के ऊपर ह्यूमन हेड की साइज का लिक्विड बॉल लटका हुआ होता है, जिसे तीन दिन में इंग्रेडिएंट्स को रिफाइन करने के बाद इकट्ठा किया गया था।
अब अगली चीज सबसे परेशानी वाली थी, यानी कि इसे रिफाइन करके ग्रिल करके कंडेंस करना और इन लिक्विड को फ्यूज करना था, क्योंकि इन 3000 इंग्रेडिएंट के एसेंस को एक साथ मिलाकर ही और इसे रिफाइन और ग्रिल करके ही आप एक पिल के तौर पर इसे कंडेंस कर सकते हैं। हालांकि तीनों ही लिक्विड में से हर एक लिक्विड की एनर्जी बहुत बड़ी थी, जिससे उनके बीच का जो बैलेंसिंग था वो बहुत ज्यादा परेशानी भरा हो रहा था, क्योंकि इतने बड़े लिक्विड को कंट्रोल कर पाना आसान नहीं था। लेकिन यही तो असली टेस्ट था, क्योंकि आप जितना ज्यादा पिल को और उनके इंग्रेडिएंट को अच्छी तरीके से रिफाइन करेंगे, पिल की पावर उतनी ही ज्यादा स्ट्रांग होगी। लेकिन पिल के एसेंस को फ्यूज करना इंग्रेडिएंट को रिफाइन करने से ज्यादा मेहनत वाला काम था, जहाँ पे एक अल्केमिस्ट को एक गहरे और परफेक्ट कंट्रोल की जरूरत होती है, क्योंकि हर एक इंग्रेडिएंट के अलग अलग एट्रीब्यूट के कारण उनका एक साथ मिलना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है, जो कि कुछ बुरा और नेगेटिव इफेक्ट भी डाल सकता है। जिसके बाद जॉन ने इनके इंग्रेडिएंट को समझने के लिए मेडिसिनल इंग्रेडिएंट के फ्यूजन को शुरू कर दिया होता है। साथ ही जॉन को इन इंग्रेडिएंट के फ्यूजन के लिए सबसे अच्छा बैलेंसिंग पॉइंट ढूंढना चाहिए ताकि उसे एक साथ पूरी तरीके से फ्यूज किया जा सके। लेकिन इस टाइम के दौरान आप एक छोटी सी भी मिस्टेक नहीं कर सकते। निश्चित तौर पर जॉन भी काफी लॉन्ग टाइम से पिल रिफाइन कर रहा था, इसलिए जॉन को भी ये सभी चीजें पता थी। जॉन काफी सीरियस तरीके से खुद को शांत रखते हुए फ्यूजन को शुरू कर देता है और अलग अलग एट्रीब्यूट के जो पिल इंग्रेडिएंट के एसेंस थे उन्हें अलग करके जोड़ना शुरू कर देता है। शुरू के एक दिन में जॉन का जो फ्यूजन होता है लगभग परफेक्ट तरीके से चला था, जहां पे जोयान के सामने अब पिल लिक्विड की दो बॉल कंडेंस हो चुकी होती है, जो धीरे धीरे खुद को बार बार टच कर रही होती हैं और दूर भाग रही होती है। जोयान के चेहरे पर एकदम सीरियस इंप्रेशन होते हैं और ये जो लिक्विड की दो बॉलें होती हैं फ्यूज होने की पूरी कोशिश कर रही होती है। हालांकि फ्यूजन की जो स्पीड थी वो काफी स्लो थी, लेकिन काफी ज्यादा सेफ। जॉन ने स्लो फ्यूजन टेक्निक को फॉलो किया होता है। जॉन के पास टाइम था और चिंता बिल्कुल भी नहीं, और हर एक चीज स्टेप बाय स्टेप हो तो ज्यादा बेहतर होगा। जिसके बाद फ्यूजन धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ता रहता है। दूसरा मैंगलुओ, डूजियान, बाओ बाओ, गुआनजिउन और बाकी सभी लोग भी फ्यूजन में बैठ चुके होते हैं और पिल रिफाइनमेंट के लास्ट स्टेज पर एंटर कर चुके होते हैं। जिसके बाद उंगलियों के चटकने के साथ ही टाइम बीतता जा रहा होता है और अब काफी सारे अदर लोगों की भी पिल रिफाइनिंग कंप्लीट हो चुकी थी। अब फ्लोर पर केवल 20 प्लस लोग बैठे हुए होते हैं जो लास्ट रिफाइनमेंट में होते हैं और ऐसा लग रहा था कि अब एल्केमिस्ट एसोसिएशन के एसोसिएशन के नए मेडिसिन फेयर का विनर का जो क्राउन था वो किसी न किसी के सर आने वाला था। यहाँ पे साफ आसमान में घबराहट देखी जा सकती थी। कुछ लोगों के दिलों में घबराहट होती है। आसमान गहरा काला और काला होता जा रहा होता है, अंधेरा छाता जा रहा होता है, लेकिन सभी की नजरें केवल इन 20 लोगों पर। उन्हें पता था ये हाई लेवल के लोग हैं जो कि हाई लेवल की पिल्स को रिफाइन कर रहे होंगे और ये जो पिल होंगी वो शायद एम्परर ग्रेड की हो। टाइम के बीतने के साथ ही साथ तीन दिन बीत चुके होते हैं। अगर ये पावरफुल डाउडी नहीं होते जो अपनी पावर पर भरोसा करते हैं और हर एक प्रोसेस को स्टेप बाय स्टेप, तो शायद अब तक ये लोग फेल हो चुके होते। आसमान भी काफी ज्यादा अंधेरे से भर चुका होता है। तभी एक हाफिज मैन अचानक ही खड़ा होता है और नॉर्मल रैंक नाइन की पिल से ज्यादा एनर्जी की लहर अचानक उसके कुलड्रोन की तरफ जाने लगती है और अचानक ही एक तेज आवाज सुनाई देती है। ये जो तेज आवाज थी कोई आवाज नहीं थी, ये लोगों के दिल के अंदर गहराई से समा चुकी होती है जिसे लोग आसानी से भुला नहीं सकते थे। वो तुरंत ही कहते हैं एक एम्परर ग्रेड की पिल रिफाइन होने वाली है। जैसे ही आवाज आती है सभी लोग एक्साइटेड हो जाते हैं। उनका एक्साइटमेंट हाई लेवल पर था क्योंकि जब से ये लोग रैंक नाइन की ट्रेजर पिल, गोल्डन पिल और मिस्टीरियस पिल को रिफाइन होता हुआ देख रहे थे, लेकिन अब इन्हें एम्परर ग्रेड की पिल को देखने का मौका मिला था। हालांकि रैंक नाइन के पिल और एम्परर ग्रेड की पिल में केवल एक ही ग्रेड का अंतर था, लेकिन दोनों की पावर के बीच में एक बहुत बड़ी खाई थी जिसे क्रॉस करने के लिए आपको एक टैलेंटेड एल्केमिस्ट होने की जरूरत होती है, क्योंकि काफी सारे ऐसे एल्केमिस्ट होते हैं जो शायद अपनी लाइफ में भी इस खाई को कभी पूरा ही नहीं कर पाते। आखिरकार एम्परर ग्रेड की पिल को होली ग्रेड माना जाता है और होली ग्रेड के नीचे हर एक पिल को कचरा ही माना जाता है, भले ही वो रैंक नाइन की गोल्डन पिल ही क्यों ना हो। जिसके बाद धीमी पिल थंडर की आवाज आती है और एम्परर ग्रेड की जो पिल होती है उसमें धड़कने धड़कने लगती हैं। साथ ही इस पिल के बाहर एक पतली सी फिल्म की लेयर होती है और इस पिल को लेने के लिए बस इसकी लेयर को ओपन करने की जरूरत थी। साथ ही इस टाइम पे जो थंडर स्ट्राइक होती है वो कलरफुल थंडर होती है जो लगातार ग्रुप में इनसे बंदे की तरफ गिर रही होती है। साथ ही जैसे ही थंडर स्ट्राइक उस पिल के ऊपर गिरती है, अचानक ही जो उसके ऊपर लगी हुई पन्नी होती है या फिल्म उससे क्लिक की आवाज आती है और वो टूट जाती है। और ये जो पिल होती है एक पर्सन में बदलकर भागने लगती है, क्योंकि इस लेवल की पिल के पास अपनी सोल अवेकनिंग और बुद्धि और दिमाग और स्पिरिचुअलिटी होती है। तभी जिस पर्सन ने इस पिल को रिफाइन किया होता है तुरंत ही कहता है यहाँ वापस आओ। उसके बाद टू स्टार डाउडी लेवल पर थी, इसलिए वो वन स्टार डाउडी लेवल की पावर लेवल के बराबर उस पिल को तुरंत ही वापस पा लेता है। हालांकि अब तक का पहला एम्परर ग्रेड का पिल था जिसे रिफाइन किया गया था और भले ही इसका केवल एक ही रंग हो, यानी one colour emperor grade pill, लेकिन अभी भी ये बाकी सभी नीचे वाली पिलों के कंपैरिजन में तो स्ट्रॉन्ग पिल थी। साथ ही इस पिल के सक्सेसफुली रिफाइन के बाद एक बात तो क्लियर थी कि अब पिल रिफाइनमेंट अपने एंडिंग स्टेज पर एंटर हो चुका था और शायद कुछ टाइम के बाद या कुछ दिनों के बाद ये पिल कंपटीशन एंड हो जाएगा। जॉन जिस पत्थर के फ्लोर के ऊपर क्रॉस लेकर के बैठा हुआ था उसका चेहरा पीला पड़ चुका होता है। लगभग एक महीने तक लगातार जॉन अपनी एनर्जी और स्पिरिचुअल पावर का यूज किया था, जो कि खपत वास्तव में काफी बड़ी थी। साथ ही उसकी डुई से बनी हुई जो कुलड्रोन होती है, आप उसके ऊपर दो फ्यूज हो रहे बॉल्स को देख सकते थे जो आखिरकार पूरी तरीके से फ्यूज हो चुके थे और इसे लगभग कंप्लीट होने में बस पांच या छह दिन लगने वाले थे। और यही इस पिल के बनने की की थी। और इस स्पीड को देखते हुए डूजियान गुआनजियुन और बाकी के सभी लोगों का लास्ट फ्यूजन भी शुरू हो चुका होता है। साथ ही इस बान याओ स्क्वायर को जो डिफेंस कर रहे होते हैं वो सेवन स्टार डाउडी लेवल के सुपर स्ट्रॉन्ग लोग होते हैं, इसीलिए कोई भी आसानी से अंदर एंटर होने की हिम्मत नहीं कर सकता था। जिसके बाद अगले कुछ दिनों में पिल लाइटिंग की आवाज सुनाई देती है जो लगातार आती रहती है, जिसमें एम्परर ग्रेड की ही पिल अपेयर हो रही होती है, जिसमें सबसे बुनियादी pill one colour emperor grade pill थी। यहाँ पे गुआन जियो ने भी एम्परर ग्रेड की पिल बनाई होती है। अब यहाँ पे लगभग छह लोग बचे हुए होते हैं, जिनमें जोयान, मैंगलुओ, डूजियान और कुछ अदर फैमिली के लोग या डोमेन के लोग होते हैं। एक और दिन बीत चुका होता है और जोयान का पिल का जो लिक्विड था आखिरकार पूरी तरीके से फ्यूज हो चुका होता है। इसी टाइम पे दो हाफ एजड मैन भी अचानक ही खड़े होते हैं और अपनी उंगली को लहराते हैं और अचानक ही एक व्हाइट और येलो कलर की लाइट हवा में उड़ जाती है और थंडर स्ट्राइक होती है और उन पिल की जो फिल्म होती है वो ब्रेक हो जाती है और एक ही टाइम पे टू कलर्ड एम्परर ग्रेड की दो पिल अपेयर हुई होती हैं, सॉरी तीन। इस टाइम पे इन तीन दो कलर के जो पिल होते हैं इन्होंने माहौल को काफी तरोताजा कर दिया होता है। इस टाइम पे मैंगलुओ का चेहरा भी काफी ज्यादा पीला हुआ होता है और उसके कुलड्रोन पे जो पिल का हो होता है वो धीरे धीरे स्ट्रांग होता जा रहा होता है, जिसके बाद मैंगलुओ भी धीरे धीरे खड़ी होती है। साथ ही वो काफी वीक लग रही थी, जिसके बाद वो अपने पतले हाथ से अचानक ही अपने कुयोरे को रिलीज करती है और कुलड्रोन फट जाता है और हवा में एक चमकदार व्हाइट लाइट दिखाई देती है, जिसके बाद धीमी थंडर स्ट्राइक की आवाज जो थंडर ट्रेबुलेशन था। उसी टाइम पे अचानक ही एक हाफ एजेड मैन खड़ा होता है और एक शानदार व्हाइट लाइट जो मैंगलुओ से कम नहीं थी आसमान में अपेयर होती है। जैसे व्हाइट लाइट में अपेयर ये दो पिल आसमान में आती हैं, सभी की नजरें इन दो पिल में होती हैं, क्योंकि इन पिल के जो पावर और लाइट थी वो उनसे ज्यादा ब्राइट थी जिसे डूजियान और बूबू ने रिफाइन किया था। वो तुरंत ही कहते हैं इस पिल में इतना पावरफुल ऑरा क्यों है। सभी अल्केमिस्ट भी यहाँ पे काफी ज्यादा हैरान होते हैं। इन औरों को देखकर सभी की आंखें गर्म होती हैं। यहाँ तक डू चोंग जो किनारे पर खड़े हुए होते हैं वो भी इस फील्ड को देख रहे होते हैं और चुपचाप से हिलाते हुए कहते हैं मैंग फैमिली मैंगलुओ वास्तव में काफी ज्यादा रेयर टैलेंट है। पिछली बार के कंपटीशन में रिफाइन की गई पिल इतनी ज्यादा पावरफुल नहीं थी, ये वास्तव में फर्स्ट रैंक होली पिल के लेवल पर पहुंच गई है जो कि हाई लेवल पर है। जिसके बाद पिल स्ट्राइक होती है और पिल के ऊपर लगी हुई लेयर धीरे धीरे क्लिक की आवाज के साथ बिखर जाती है और एक थ्री कलर्ड पिल अपेयर होती है, जहां पे एक येलो कलर की होती है पिल तो एक ग्रीन कलर की। हालांकि मैंगलो ने थ्री कलर पिल को रिफाइन किया था जिसके लिए उसने बहुत मेहनत की थी, हालांकि अपने पीक लेवल तक नहीं पहुंची, लेकिन मैंगलो के लिए इसे भी यहां तक पहुंचाना आसान नहीं था। दूसरी तरफ उसके बगल में जो हाफ एजेड मैन था उसने जो पिल रिफाइन की थी वो मैंगलुओ के कंपैरिजन में केवल थोड़ी ही अच्छी थी। जब इन दोनों ने सक्सेसफुली पिल रिफाइन की होती है तो अब चौराहे पर केवल जो यान ही इकलौता बचा हुआ होता है जो क्रॉस लेग करके बैठा हुआ होता है और ड्रैगन की आंख के आकार का एक ग्रीन कलर का पिल जो यान के कुलड्रोन में घूम रहा होता है, जिससे काफी स्ट्रॉन्ग और अजीब सा ऑरा निकल रहा था, लेकिन इसे जो यान द्वारा जानबूझकर हाइड किया जा रहा था, लेकिन अभी भी इसका चौंकाने वाला फ्लक्चुएशन सभी तक बिखरा हुआ था। आखिरकार सभी ने जॉन की फ्लेम को देखा, जॉन की स्पिरिचुअल पावर को देखा। अब वो जॉन की पिल को देखना चाहते थे। और आसपास का बैरियर और कुलड्रोन गायब होता है और अचानक ही एक बड़ा सा रेड कलर का ड्रैगन अपने मुंह को फाड़ते हुए सीधा ही हवा के ऊपर चला गया होता है और उसकी आंख के आकार का एक एज्योर कलर का पर्ल आसमान में लटका हुआ होता है। ये जो यान द्वारा रिफाइन की गई three coloured emperor grade pill imperial wind holy pill होती है, जिसके बाद ड्रैगन के मुंह से एक तेज व्हाइट लाइट आसमान की तरफ जाती है। यहाँ तक कि नीचे देख रहे एल्डर भी हैरान होते हुए कहते हैं, इतनी ब्राइट लाइट, क्या ऐसा हो सकता है कि इसने जो पिल रिफाइन की है वो four coloured holy grade pill हो? इम्पॉसिबल, ऐसा कैसे हो सकता है? अनगिनत निगाहें जो यान के पिल के ऊपर होती हैं कि तभी अचानक ही एक क्लिक की आवाज आती है और जो जाइंट ड्रैगन होता है छोटे छोटे टुकड़ों में बिखर कर गायब हो जाता है। और एज्योर ग्रीन कलर का जो ड्रैगन आई पिल होता है वो चकाचौंध ब्राइट लाइट के साथ सभी के सामने अपेयर होता है। सभी लोग एक साथ चिल्लाते हुए कहते हैं वो कितनी ज्यादा ब्राइट है। मैंगलू और डूजियान सभी लोग इस पिल को देखकर शौक हो चुके होते हैं। हर किसी की आंखों के बीच में एक आवाज सुनाई दी थी जो कि थंडर स्ट्राइक की थी और क्रैक की। सभी लोग आसपास थंडर स्ट्राइक के ऑरे को देखकर ही डरे हुए थे कि क्या वास्तव में कोई टू स्टार का बंदा इतने पावरफुल थंडर स्ट्राइक को अपेयर करा सकता है। व्हाइट से रेड कलर के एक थंडर बोल्ट निकला हुआ होता है जिसके टकराने के बाद भी पिल का जो बैरियर था वो ब्रेक नहीं हुआ था। तभी एक और रेड कलर का जो थंडर होता है वो अपेयर होकर इस फिल्म से जाकर टकराता है, जिससे यह फिल्म का बैरियर ब्रेक हो जाता है। और इस पिल से एक तेज लाइट ग्लो होती है जो थ्री कलर की होती है, व्हाइट, येलो, ग्रीन, जो आसमान की तरफ जाती है और एकदम रिच और क्लियर ये कलर दिख रहे होते हैं। वो तुरंत ही कहते हैं क्या ये सफल हुआ? जो यान भी स्माइल करते हुए कहता है मैंने आखिरकार इसे रिफाइन किया, हालांकि मैं अभी भी सेटिस्फाइड नहीं हूँ, मैं इससे बेहतर बना सकता था, मुझे इसे फर्स्ट ग्रेड के होली ग्रेड तक पहुंचाना था पीक लेवल पर। जिसके बाद जो यान एक एलेक्सा निकालकर उसे अपने मुंह में डाल लेता है जो कि स्पिरिचुअल पावर को ठीक करने के लिए था। हालांकि तभी अचानक ही डोंग चुआन हैरान होते हुए कहते हैं नहीं, ये क्या है? वो अचानक ही देखते हैं कि पिल से एक और कलर की लाइट निकली हुई होती है जो कि ब्लू कलर की होती है, जो देखकर वो तुरंत ही कहते हैं four colour emperor grade pill, ये इंटरमीडिएट एम्परर ग्रेड पिल है। इस मेडिसिन फेयर में इस बंदे का नाम हमेशा याद रखा जाएगा। आखिरकार जॉन जो सौ सालों से भी कम उम्र का बंदा था वो four colour emperor grade pill refine कर सकता था। इस टाइम पे जो यान का जो नाम था पूरे ही एरिया में फैलने वाला था। थर्ड राउंड में फर्स्ट रैंक पर आने वाला बंदा भी ऑब्वियसली अब जो यान ही था जिसने four colour emperor grade pill को रिफाइन किया था। जॉन ने तीनों ही राउंड में फर्स्ट रैंक हासिल की थी, इसलिए जॉन यहाँ पे चैंपियन बनने के लिए फुल्ली क्वालिफाई था। तो चलो गाइस, इसी के साथ अब ये एपिसोड यहीं एंड करते हैं। साथ ही साथ तुम लोग जाकर बैटल ऑफ मैजिक वर्ल्ड जो पॉकेट एफएम पर है उसे जरूर एक बार रीड करना और उसमें तुम लोग बता सकते हो कि क्या क्या और सुधार करने चाहिए, क्योंकि तुम ही लोगों ने तो कहा था कि एक नोवेल खुद लिखनी चाहिए। तो अब उस नोवेल में तुम अपने थॉट्स भी बोलो यार, तुम लोग के थॉट्स अपने लौंडे को पता चलने चाहिए और उसको उसके अकॉर्डिंग भी लिखना चाहिए। हाँ, ज्यादा कमीनापन मत बोल देना कि तुम लोग का चल रहा है कि हाँ बस हमको यही देखना है, कुछ अच्छी चीजें बोलना उसको, कोई सस्पेंस, कोई ड्रामा, कोई ट्रेजेडी। तो अभी जाओ गूगल पे सर्च करो या फिर पॉकेट एफएम का ऐप डाउनलोड करके उससे रीड करो बैटल ऑफ मैजिक वर्ल्ड। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड पे। Bye bye family.
Good night, see you soon.